अस्सलाम वालेकुम foodies, welcome back to my channel Tasty Treats by Nikki. तो मैं आ गई हूँ लेकर आप सबके लिए एक और नई रेसिपी और आज की हमारी रेसिपी है MASALA SPROUTS GRAVY, यानी कि स्प्राउट्स जो होती है मूंग मटकी वगैरह, उसकी हम मसाले वाली ग्रेवी कैसे बनाएं। सैलड तो हम बना चुके हैं, अब बनाते हैं उसकी मसाले वाली ग्रेवी। तो ये है उसमें यूज़ होने वाले हमारे सारे।
हमारे सारे Ingredients जो हमें लगने वाले हैं रेसिपी के लिए। तो चलिए बिस्मिल्लाह करके हम रेसिपी स्टार्ट करते हैं, लेकिन एक बार देख लेते हैं हमने क्या-क्या यूज़ किया है। तो यहाँ मैंने ले लिया है बारीक कटी हुई प्याज, ये तीन मीडियम साइज़ की प्याज है। और यहाँ पे मैंने ले लिए हैं तीन मीडियम साइज़ के बारीक कटे हुए टमाटर, चार हरी मिर्च जिन्हें मैंने बारीक काट लिया है, अदरक लहसुन की पेस्ट, तेल पकाने के लिए, ये है धानिया पावडर लगभग दो चम्मच के बराबर, ये है लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर और जीरा पाउडर। सबकी क्वांटिटीज़ मैं मेंशन कर दूंगी। तो चलिए करते हैं शुरुआत बिस्मिल्लाह के साथ। और यहाँ मैंने एक पैन ले लिया है जिसमें मैंने ले लिए हैं तेल। यहाँ पे दो चम्मच तेल लिया है मैंने और यहाँ पे मैं डाल रही हूँ हमारी प्याज। थोड़ा मेरा तेल गर्म हो गया, उसके बाद मैंने यहाँ पे प्याज डाल दिए। तीन मीडियम प्याज लिए हैं मैंने, मीडियम साइज़ के, बारीक काट लिया है मैंने उन्हें। हमने प्याज को तब तक पकाना है जब तक कि ये जो है पिंक कलर की ना हो जाए या ट्रांसपेरेंट ना हो जाए। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं, आपने मेरी वीडियोस पहले नहीं देखी है, तो welcome back to my channel और welcome to my channel. और जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, बेल आइकन को हिट कीजिए। सब्सक्रिप्शन का जो नीचे लाल बटन है आप उसको प्रेस कर दीजिए और बेल आइकन को हिट करेंगे तो आपको मेरे वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। तो अभी मैंने डाल ली है इसमें बारीक कटी हुई हरी मिर्च। हल्का सा जो है हमारा कांदा ट्रांसपेरेंट हो चुका है, आप देख सकते हैं। और सब्सक्राइब करने के साथ साथ अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती हैं तो उन्हें लाइक कीजिए, वीडियोस को खूब सारा शेयर कीजिए और मेरी रेसिपीज़ आपको कैसी लगती हैं ये कमेंट करके ज़रूर बताइए। तो ये गए हमारे टमाटर। आपने देखा होगा कि हमारे जो कांदे हैं वो अच्छी तरीके से गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। उसके बाद मैंने डाले हैं टमाटर। टमाटर डालने के बाद हम इसे अच्छी, अच्छी से थोड़ा सा पका लेंगे ताकि जो हमारे टमाटर हैं उनका पानी छूट जाए थोड़ा-थोड़ा और वो थोड़े से नरम हो जाए। अब यहाँ पे हम डालेंगे सारे मसाले। तो यहाँ गया दो चम्मच धानिया पावडर, दो चम्मच लाल मिर्च पाउडर, डेढ़ चम्मच हल्दी पाउडर और दो चम्मच जीरा पाउडर। आप चाहे तो भुने हुए जीरे का पाउडर भी ले सकते हैं और आप चाहें तो नॉर्मल जीरे का पाउडर भी ले सकते हैं।
अच्छी तरीके से इन मसालों को हम पका लेंगे, यानी कि भून लेंगे। जब तक वो आपको वो स्मेल ना आ जाए मसालों की, तब तक आपने इसे आगे नहीं बढ़ाना है, भूनते रहना है, यानी पकाते रहना है। उसके बाद यहाँ पे मैं डाल रही हूँ एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। अगर आपके पास पेस्ट नहीं है तो आप अदरक और लहसुन को बिल्कुल बारीक तरीके से काट के, एकदम बारीक काट कर भी आप इसमें डाल सकते हो, लेकिन वो आपने शुरुआत में डालना है। लहसुन जब आपने कांदा डाला था तब आपने उसे डालना है पकाने के लिए। अब यहाँ पे मेरे मसाले पक चुके हैं, मैंने डाल लिया है पानी। यहाँ पे एक ग्लास मैंने पानी डाला है, छोटा वाला ग्लास, थोड़ा सा मसाले को और पकाने के लिए और उबाल आने के लिए। और अब मैं डाल रही हूँ अपने टेस्ट के यानी स्वाद के हिसाब से इसमें नमक। अच्छी तरीके से पानी में उबाल आने लगा है। थोड़ा सा मिला लेंगे क्योंकि अभी हमने नमक डाला है तो वो सारे पानी में मिल जाना चाहिए। मैंने बाद में आधा ग्लास पानी और डाला था और इसे उबालने के लिए रख लिया था, तो इसमें अच्छी तरीके से उबाल आ चुका है। अब हम इसमें डालेंगे हमारी स्प्राउट्स जो भी हम यूज़ किए हैं। अच्छा, जो स्प्राउट्स हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं उन्हें रात भर भिगोना है, उसके बाद इसमें डालना है। अभी फ़िलहाल मैंने डाला है एवरेस्ट का सब्ज़ी मसाला। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो डालें या ना डालें। मैंने इसलिए डाला है क्योंकि थोड़ा सा चटपटा हो जाता है इससे। अगर आप चाहते हैं तो आप डाल सकते हैं, वरना नहीं डालेंगे तो भी चलेगा। और अब यहाँ पर डाल रही हूँ मैं स्प्राउट। स्प्राउट में मैंने लिया है मूंग और मटकी, हरी वाली मूंग ली है मैंने और मटकी ली है। और इन्हें मैंने अच्छी तरीके से जो है रात भर भिगोया है, दिन भर भी भिगोया है। और फिर उनको मैंने अच्छी तरीके से तीन बार धो लिया, उनका पानी स्ट्रेन कर दिया और उसके बाद मैंने उन्हें यहाँ डाला है। तो अब इसे डाल लेने के बाद हम अच्छी तरीके से जो है इसे मिक्स कर लेंगे और इसे अब हमें कुछ वक्त के लिए पकाना है अच्छी तरीके से। वैसे तो भिगोने की वजह से ये गल चुकी होंगी, लेकिन पकाने के, पकाते वक्त और ज़्यादा गल जाएंगी। तो आप इस चीज़ का ध्यान रखिए कि इन्हें भिगोना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो अब ये इसको करते हुए लगभग तीन से चार मिनट हो चुके हैं। अब हम इसे ढककर पका लेंगे लगभग पाँच से दस मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर। तो मैंने इसे पका लिया है पाँच से दस मिनट के लिए। एक्चुअली टोटल मैंने इसे बारह मिनट पकाया है ढक कर के मीडियम फ्लेम पर। तो अगर आप चाहते हैं कि इसमें बिल्कुल पानी ना रहे तो भैया ये ग्रेवी नहीं होगी फिर, क्योंकि हमारी रेसिपी थोड़ी ग्रेवी वाली है, तो इसीलिए यहाँ पे थोड़ा पानी रखना है इसके अंदर। तो मैंने रखा है, बचाया है पानी। और अगर आपने ड्राई बनाना है तो आपने इसके अंदर थोड़ा सा मसाला डालना होगा, हरा मसाला, और पूरा पानी सुखा लेना है। तो कर ली है हमने हमारी रेसिपी की प्लेटिंग। तो आप इसे खा सकते हैं रोटी के साथ या पाव के साथ। उसके अलावा ये किसी के साथ अच्छा नहीं लगता है, तो सिर्फ रोटी और पाव के साथ ही खाइएगा, आपको बिल्कुल बिल्कुल मज़ा आ जाएगा।
और उसके साथ अगर कांदा मिल जाए तो फिर बढ़िया हो जाए। और थोड़ा सा मिर्ची का अचार है, मतलब जैसे आप इसे मुंह में डालोगे और उसके साथ कांदा और मिर्ची का अचार डालोगे तो ऐसा लगेगा जैसे कि टेस्ट का बम फटा है आपके मुंह में। तो देर किस बात की है, जल्दी से जाइए, वीडियो देखिए, रेसिपी बनाइए और खूब खाइए, दूसरों को भी खिलाइए। और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कि भाई रेसिपी बनी कैसे और आपको लगी कैसे। तो मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। खुश रहें और खुशियाँ बांटें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, वीडियो को शेयर और लाइक ज़रूर करें, अपने सभी फ्रेंड्स और फैमिली के साथ वीडियो को शेयर कीजिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।